कोई भी अपने आप में पूर्ण नहीं होता है, इसीलिए पेंसिल के लिए रबर होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष मिश्रा आप सभी का WIN IAS के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप सभी को मालूम है, हमारी चर्चा मध्य प्रदेश की जनजातियों के संदर्भ में जो MCQs को लेके हो रही थी और हमने काफ़ी सारे प्रश्नों को लगभग दो सौ से ढाई सौ, तीन सौ प्रश्नों का हमने जिक्र कर लिया है अपनी क्लास में। आज हमारी चर्चा एक नए सब्जेक्ट के साथ होगी जो मुख्य रूप से मध्य प्रदेश की जनजाति है और हमारे सिलेबस में एक विषय जुड़ा हुआ है जनजातियों के संदर्भ में कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा जनजातियों के कल्याण के लिए चलाई जाने वाली प्रमुख योजनाएँ। तो उन योजनाओं के संबंध में कौन से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसके पहले कौन से प्रश्न पूछे गए हैं, साथ ही किस किस प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं, उन समस्त बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। अब देखिए, जब हम किसी भी योजना के बारे में जब ऐसा पूछा गया है कि कौन-कौन सी योजनाएँ हैं और कौन-कौन से प्रश्न इसमें पूछे जा सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि योजनाओं में मुख्य रूप से हमको क्या चीज़ देखना है। एक तो उसका प्रारंभ कब हुआ, योजना का प्रारंभ कब हुआ। दूसरा, उस योजना का उद्देश्य क्या है। तीसरा, हम उसके अंतर्गत जब पढ़ेंगे तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे उसमें कौन-कौन से प्रावधान दिए गए हैं और कौन से विभाग, क्योंकि अभी ट्रेंड थोड़ा सा बदला है, कौन से विभाग या मंत्रालय के अधीन, मंत्रालय के अधीन ये योजना संचालित हो रही है। तो आपको बस इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखना है। अब अगर पात्रता वगैरह की बात आती है कि प्रावधान के अंतर्गत एक पात्रता होती है, तो अगर मध्य प्रदेश सरकार की योजना है तो वहाँ पर यह होना चाहिए कि मध्य प्रदेश का निवासी होना चाहिए। अगर एस सी एस टी के संबंध में है तो जन, जो आपका आय प्रमाण पत्र होता है और जो जाति प्रमाण पत्र होता है वो होना चाहिए। तो कुछ योजनाएँ हैं जो सरकार द्वारा चलाई गई समय समय पर, चाहे वो शिक्षा के विकास को लेके हों, चाहे उद्योगों के विकास के लेके हों, चाहे स्वरोजगार के लिए हों, या फिर महिलाओं एवं बालिकाओं के विकास के लिए हो, समय समय पर कई सारी योजनाओं का संचालन मध्य प्रदेश सरकार द्वारा केंद्र सरकार के कुछ सहयोग से या फिर खुद के द्वारा चलाई गई। तो चलिए उन्हीं पे आधारित कौन-कौन से प्रश्न पूछे जा सकते हैं उन पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप देखिए यहाँ पर एक पॉइंट सीधा सा सिलेबस में डाल दिया गया है, मध्य प्रदेश की जनजातियों के कल्याण के लिए प्रमुख योजनाएँ, योजनाएँ के बारे में लिखा हुआ है। चलिए अब प्रश्न पे आते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, अनुसूचित जनजाति राहत योजना संबंधित है। हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए आदिवासी कन्याओं के विवाह से, ऑप्शन बी दिव्यांगों को राहत देने से, ऑप्शन सी निराश्रित वृद्ध अंधों को राहत देने से, या ऑप्शन डी ये सभी।
तो इसका सही जवाब होगा उपरोक्त सभी। देखिए, जो अनुसूचित अनुसूचित जनजाति राहत योजना है, ये 31 मार्च 2017 को प्रारंभ की गई। 31 मार्च 2017 को प्रारंभ की गई और इस योजना में यह लिखा गया है कि अनुसूचित जनजाति या जाति से संबंधित जो व्यक्ति होंगे, उनमें चाहे वो आदिवासी कन्याएँ हैं, उनके विवाह की बात हो, या फिर कोई दिव्यांगजन है, कोई बुजुर्ग है, या फिर कोई अंधा व्यक्ति है, निराश्रित अंधा व्यक्ति है, उनके कल्याण के लिए क्या किया जाएगा, सरकार द्वारा कार्य किया जाएगा। तो इस योजना का प्रारंभ कब होता है? 31 मार्च 2017 को। तो पहली, पहला, पहला प्रश्न हो गया। इससे संबंधित अगले प्रश्न पे आते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए मैट्रिक छात्रवृत्ति में किन पाठ्यक्रमों को सम्मिलित किया गया है? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए पेशेवर, ऑप्शन बी तकनीकी, ऑप्शन सी गैर पेशेवर तथा गैर तकनीकी, या ऑप्शन डी ये सभी। तो देखिए, जो अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना चलाई गई, ये 2007-8 की योजना है, जिसके तहत यह कहा गया कि जो अनुसूचित जाति एवं जनजाति से संबंधित समुदाय के लोग हैं, उनके कल्याण के लिए उनके शिक्षा में शिक्षा में स्वरोजगार व स्वरोजगार तथा व्यवसाय परक व्यवसाय परक शिक्षा देने के लिए क्या किया जाएगा, सहयोग दिया जाएगा, उन पे क्या दिया जाएगा, आपको सहायता दी जाएगी। तो अब उन व्यक्तियों को कैसे सहयोग दिया जा सकता है? या तो उनकी फीस माफ़ करवा दी जाए, या फिर उनको ऐसा पाठ्यक्रम निर्धारित कर दिया जाए जो मुख्य रूप से किससे संबंधित हो, व्यवसायिक शिक्षा से संबंधित हो, तकनीकी शिक्षा से, या फिर ऐसी शिक्षा संबंधित गैर तकनीकी शिक्षा भी हो, तब भी आगे चल के उनको क्या मिल सके, रोजगार मिल सके। तो इसमें कौन-कौन से ऑप्शन देखते हैं आपको क्या उत्तर होगा। तो पेशेवर होना चाहिए, पेशेवर की शिक्षा, ठीक है, ये पाठ्यक्रम में शामिल कर लिया गया। फिर तकनीकी चीज़ों को भी शामिल कर लिया गया और गैर पेशेवर एवं गैर तकनीकी चीज़ों को भी शामिल कर लिया गया। तो ये सभी चीज़ें क्या हो जाएंगी, सत्य हो जाएंगी। तो जैसे आपने एक नाम सुना होगा उद्यमिता, उद्यमिता, तो उद्यमिता जैसे सब्जेक्ट को शामिल कर लिया गया। अगले प्रश्न पे आते हैं, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय प्रारंभ हुआ। हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे, या ऑप्शन सी उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार, या ऑप्शन डी दो हज़ार पाँच या छः। तो इसका सही जवाब होगा हमारा ऑप्शन ए उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे। अब आपको पता है कि उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में ही शिक्षा का गारंटी योजना भी प्रारंभ की गई थी। शिक्षा का गारंटी योजना उसी टाइम पे एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय प्रारंभ किया गया, जो मुख्य रूप से जैसे नवोदय विद्यालय होती हैं, नवोदय विद्यालय उन्हीं की तर्ज पे आधारित थी, लेकिन मुख्य रूप से कैसे व्यक्तियों के लिए थी? एस सी एस टी समुदाय के व्यक्तियों के लिए थी। तो अनु-, अनुसूचित जनजातियों के बच्चों के लिए आवास पे जाके शिक्षा देने के लिए योजना शुरू कर दी गई। और अगर अभी की बात किया जाए मध्य प्रदेश के जो सर्वेक्षण था 2022-23 का जो मध्य प्रदेश का सर्वेक्षण था, उसके आधार पर देखें तो वर्तमान में तिरसठ मतलब 63 आवासीय विद्यालय, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय स्थापित हैं। तो ये सर्वेक्षण के अनुसार अभी 63 जो विद्यालय आवासीय विद्यालय हैं ये स्थापित हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न है, प्रोजेक्ट आकांक्षा की शुरुआत मध्य प्रदेश के किस जिले से की गई? अब देखिए, प्रोजेक्ट आकांक्षा या आकांक्षा योजना ये पीएससी एक बार प्रश्न पूछ चुकी है। 2021 के प्री परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जा चुका है कि आकांक्षा योजना का संबंध किससे है। तो आपको पता होना चाहिए आकांक्षा योजना का संबंध किसने है, किससे है। अनुसूचित जाति एवं जनजाति के जो वर्ग के व्यक्ति हैं, बच्चे हैं, उनको प्रतिस्पर्धा परीक्षा की तैयारी करवाने के लिए, जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी करवाने के लिए मुख्य रूप से सिविल सर्विसेज की, सिविल सर्विसेज की ये कब प्रारंभ की गई? तो 1 जनवरी 2018 को इसका प्रारंभ किया गया। और कहाँ से शुरू की गई? डिंडोरी से। और आपको बताना है यहाँ पर, ये हमारी चर्चा इसके पहले भी क्लासों में हो चुकी है कि डिंडोरी में कौन सी जनजाति का संकेंद्रण पाया जाता है, कौन से जनजाति का संकेंद्रण पाया जाता है, आपको ये बताना है। अगले प्रश्न पे आते हैं, दीनदयाल अंत्योदय योजना किन के लिए है? हमारे ऑप्शन है गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोग और परिवार के लिए, ऑप्शन बी केवल गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले व्यक्ति के लिए, ऑप्शन सी ऐसे लोग जिनकी वार्षिक आय 3 लाख से कम है, या ऑप्शन डी ऐसे परिवार जिनकी अधिकतम सदस्य संख्या पाँच, पाँच है। तो इसका सही जवाब देने का प्रयास कीजिए। देखिए, जो दीनदयाल अंत्योदय योजना है यह आपको ध्यान करना है, ध्यान देना है। ये बहुत ही पसंदीदा प्रश्न है पीएससी का, क्योंकि स्टेट फॉरेस्ट मेंस परीक्षा जो 2022 हुई उसमें भी ये प्रश्न पूछा था। फिर जो अभी टैक्सेशन का एग्जाम हुआ, टैक्सेशन का जो एग्जाम हुआ अभी फरवरी में, 26 फरवरी को था ये एग्जाम, उसमें भी इस प्रश्न को पूछा गया था दीनदयाल अंत्योदय योजना का संबंध किससे है। तो हालांकि ऑप्शन ये नहीं थे, लेकिन आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर बताना है आपको किससे संबंधित है। तो दीनदयाल जो योजनाएं होती हैं, आप ध्यान रखना, अंत्योदय की बात आ रही है तो हमेशा अंतिम व्यक्ति पे खड़ा व्यक्ति, तो अंतिम व्यक्ति पे कौन सा व्यक्ति खड़ा होगा? जो पिछड़ा हो, जो गरीब हो। अब गरीब में व्यक्ति भी हो सकता है, परिवार भी हो सकता है। जब परिवार परिवार गरीब होगा तो व्यक्ति ऑलरेडी गरीब होगा, और अगर परिवार गरीबी रेखा से ऊपर आता है तो पूरा व्यक्ति ही गरीबी रेखा से ऊपर आ गया। तो हमेशा किससे गणना की जाती है? परिवार और व्यक्ति से। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option A. अब देखिए दीनदयाल अंत्योदय योजना का संबंध किससे है? तो रोजगार से है। आप इस चीज का ध्यान रखिएगा, स्वरोजगार एवं कौशल से, कौशल से है। इसके अतिरिक्त जो दीनदयाल अंत्योदय उपचार एवं दीनदयाल चलित अस्पताल योजना है, दीनदयाल अंत्योदय उपचार योजना ये प्रारंभ हुई थी 2004 में। और जो चलित अस्पताल योजना है, चलित अस्पताल योजना ये प्रारंभ हुई थी आपकी 2006 में। अब दीनदयाल अंत्योदय उपचार योजना में मुख्य रूप से जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले व्यक्ति होते हैं, एस सी एस टी समुदाय के व्यक्ति होंगे, उनको क्या दी जाएगी? आर्थिक सहायता, स्वास्थ्य के लिए आर्थिक सहायता, और कितनी दी जाएगी? तीस हजार रुपए तक। अगले प्रश्न पे आते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अरुणिमा योजना संबंधित है। हमारे ऑप्शन है स्वास्थ्य से, ऑप्शन बी शिक्षा से, ऑप्शन सी आवास से, या ऑप्शन डी छात्रवृत्ति से। तो जल्दी से इसका जवाब दे दीजिए। देखिए नाम से ही आपको ध्यान रखना है, अरुणिमा, अरुणिमा। अब क्या करना है, किसी व्यक्ति को हमको उत्थान करना है तो कैसे उत्थान कर सकते हैं? या तो शिक्षा देके कर सकते हैं, या तो उसका स्वास्थ्य बेहतर कर, कर सकते हैं। लेकिन ये थोड़ा ध्यान, अगर कॉमन सेंस लगाएंगे तो थोड़ा ऐसा नाम आ रहा है, किसी लड़की का नाम है, तो लड़कियों के स्वास्थ्य को बहुत ध्यान देना चाहिए। तो स्वास्थ्य के उत्थान के लिए योजना शुरू की गई थी, अरुणिमा योजना। मुख्य रूप से किसके लिए है? एस सी एस टी जो समुदाय के महिलाएं व बालिकाएं हैं, महिलाएं व बालिकाएं, उनके स्वास्थ्य सशक्तिकरण से है, स्वास्थ्य सशक्तिकरण। और इसका जो संबंध है कौन से विभाग से है? तो महिला एवं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से इसका। चलिए अब अगले प्रश्न पे आते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, देवी अहिल्या सम्मान किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचासी छियासी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानवे संतानवे या ऑप्शन डी उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे। तो जल्दी से इस जवाब, इस सवाल का जवाब कमेंट कर दीजिए। बहुत ही आसान सा सवाल है, आप लोग इसके बारे में काफ़ी बार पढ़ भी चुके होंगे। जल्दी से कमेंट कीजिए। चलिए, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानवे संतानवे। अगर देवी अहिल्या सम्मान की बात करें तो यह मुख्य रूप से जनजातीय कला के लिए प्रदान किया जाता है, कला के लिए प्रदान किया जाता है। और उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में जब पहली बार ये प्रदान किया गया था, वो प्रदान किया गया था तीजन बाई को। तीजन बाई, और तीजन बाई पंडवानी गायिका है, पंडवानी गायिका जिनका संबंध छत्तीसगढ़ से माना जाता है। और अभी जो 2021 का सम्मान है, लेटेस्ट सम्मान है 2021 का, वो प्रदान किया गया है संजो बघेल को, जो जबलपुर से संबंध रखते हैं। और 2020 की अगर बात करें तो प्रसिद्ध लोक गायिका 2020 के मालिनी मालिनी अवस्थी को मिला था। और अगर उसके पहले भी देखें 2019 में देखें तो किसको मिला था? संतो बाई को, संतो बाई को मिला था। तो ये देवी अहिल्या सम्मान के बारे में बात हो गई। पहले इनकी राशि जो है कितनी निर्धारित होती थी? पहले ये 2 लाख इसके अंतर्गत दिए जाते थे, लेकिन आगे चल के 2022 में इसकी ला इसकी जो राशि है वो बदल दी गई। देवी अहिल्याबाई सम्मान के अंतर्गत पुरस्कार राशि क्या है? हमारे ऑप्शन है option A one lakh, option B two lakh, option C three lakh या ऑप्शन डी फाइव लाख। जल्दी से इसका जवाब दीजिए। अभी मैंने बताया कि इसकी राशि बदल दी गई है, पहले कितनी दी जाती थी? 2 लाख रुपए, लेकिन वर्तमान में कितनी दी जा रही है? 5 लाख। तो इसकी घोषणा हुई थी फरवरी 2022 में घोषणा हुई, और ये घोषणा हुई कि जुलाई 2022 के उपरांत जितने भी अवार्ड दिए जाएंगे उनमें राशि कितनी दी, दी जाएगी? 5 लाख प्लस एक प्रशस्ति प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा। ये बात हो गई किससे संबंधित? देवी अहिल्याबाई सम्मान से संबंधित हो गई।
अगले प्रश्न पे आते हैं। विशेष पिछड़ी जनजाति के किसी सदस्य को अप्राकृतिक मृत्यु हो जाने पर जनश्री बीमा योजना के अंतर्गत कितनी राशि प्रदान की जाती है? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए बीस हजार, ऑप्शन बी पचास हजार, ऑप्शन सी एक लाख या ऑप्शन डी दो लाख। तो जल्दी से इसका जवाब दीजिए। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए बीस हजार। अब देखिए मध्य प्रदेश में तीन जनजातियां हैं जो विशेष पिछड़ी जनजाति है। कौन सी? बैगा, सहरिया और भारिया। तो इन जनजाति के लोगों की अगर किसी व्यक्ति की आकस्मिक मृत्यु हो जाती है, अचानक से मृत्यु हो जाती है, तो राज्य सरकार द्वारा बीस हजार रुपये इनको क्या दी जाएगी? सहयोग राशि प्रदान की जाएगी। तो ये किससे संबंधित है? जनश्री बीमा योजना से संबंधित है। तो अगर पूछ ले कि जनश्री बीमा योजना का संबंध किससे है, तो पीवीटीजी ग्रुप से संबंधित है। पीवीटीजी ग्रुप से संबंधित है बीस हजार। ऐसे ही एक और बीमा योजना है, उस योजना का नाम है जननी बीमा योजना। ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अधीन ये योजना चलाई गई थी, जिसमें एसटी वर्ग की जो महिलाएं हैं उनको तीस हजार रुपये की सहायता, स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए तीस हजार रुपये की सहायता क्या दी जाएगी, प्रदान की जाएगी। अगला प्रश्न है, परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण योजना के अंतर्गत निम्न जिला शामिल नहीं है। हमारे ऑप्शन है, option A Morena, option B Rewa, option C Jabalpur या ऑप्शन डी उज्जैन। तो परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण योजना के बारे में बता दूं आपको कि ये सात मुख्यालयों में, सात जो संभाग मुख्यालय हैं, सात संभाग मुख्यालय उन पे शुरू की गई थी और 2012 में इसके प्रारंभ किया गया था, 2012 में, और सात संभागीय मुख्यालय में प्रारंभ की गई थी। तो आपको यहाँ पर देखना है कि कौन से संभागीय मुख्यालय नहीं है। तो अगर आप ध्यान दोगे तो आपको दिख जाएगा कि उज्जैन जो है ये एक संभागीय मुख्यालय नहीं है, क्योंकि उज्जैन संभागीय मुख्यालय नहीं है, इसलिए क्या हो जाएंगे, मुरैना, रीवा, जबलपुर, ये हो जाएगा इसका आंसर। तो ये तीनों सही है और ये गलत हो जाएगा। तो यही वाला क्या हो जाएगा, पूछा क्या है, शामिल नहीं है तो उज्जैन हो जाएगा। अब देखिए ये सात सात जो मुख्यालय हैं वो कौन कौन से हैं, तो एक मुरैना हो गया, एक ग्वालियर हो गया, एक जबलपुर हो गया, एक इंदौर हो गया, एक रीवा हो गया, एक शहडोल हो गया और एक नर्मदापुरम। तो ये जो मुख्यालय सात मुख्यालयों पे ये क्या हुए हैं, परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण योजना शुरू की कर दी गई थी। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगले प्रश्न में हमको मेल करना है कि आवास सहायता योजना, केंद्रीय प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना, एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय योजना या गुरुकुल विद्यालय संच-, संचालन योजना के बारे में आपको बताना है। और यहाँ पर हमारे ऑप्शन दिए हुए हैं कि इसके आगे क्या होगा। तो आवास सहायता योजना कब प्रारंभ की गई, केंद्रीय प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना कब प्रारंभ की गई, इसके बारे में आपको बताना है। जल्दी से बताइए कौन सा इसका उत्तर होगा, कमेंट करिए कौन सा होगा हमारे ऑप्शनों में ए बी सी डी में। ऑप्शन ए है three two one four, option B है four three two one, option C है वन टू फोर थ्री या option D one two three four. तो जल्दी से बताइए। चलिए इसको मिलाने का प्रयास करते हैं। देखिए, आवास सहायता योजना प्रारंभ की गई थी 2016 में और ये योजना का उद्देश्य क्या था कि अगर कोई एसटी समुदाय, अब चूंकि एसटी समुदाय से पढ़ रहे हैं, एसटी की योजनाएं पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको ध्यान रखना है एसटी यहाँ पर योजनाएं ही है। और एसटी और एससी के जो व्यक्ति होते हैं, जो छात्र होते हैं, अपने शहर को छोड़ करके जब किसी अन्य शहर में जाएंगे पढ़ने के लिए तो उनको क्या दी जाएगी, आवास, छात्रावास की सुविधा दी जाएगी। एक तो ये हो सकता है, या फिर अगर कोई व्यक्ति वहां पर रह रहा है तो उनको क्या दिया जाएगा, कुछ अनुदान दिया जाएगा, कुछ वित्तीय सहायता दी जाएगी। और ये ये योजना कब प्रारंभ की गई, 2016 में। मुख्य रूप से किससे संबंधित है, एस सी एस टी समुदाय के विद्यार्थियों से। केंद्रीय प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना ये प्रारंभ की गई थी 2015 में। और एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय योजना, ये तो आपको पता ही है कब की गई थी, उन्नीस सौ संतानवे में। अभी वर्तमान में तिरसठ आवासीय विद्यालय एक्टिव हैं। और गुरुकुल विद्यालय संचालन ये प्रारंभ हुई थी कब, 2017 में। और इस योजना के माध्यम से जो एसटी स्कूल्स हैं, एसटी संबंधित स्कूल हैं, उनमें अंग्रेजी शिक्षा को क्या देना है, प्रोत्साहन देना है। अंग्रेजी शिक्षा प्रोत्साहन। तो ये कुछ बात हो गई इससे संबंधित। अब इसको मिला लेते हैं, जैसे आवास सहायता योजना 2016, तो पहले का तीन, ठीक है, ए में मिल रहा है, दूसरे का दो, ये भी मिल रहा है, एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय तीसरे का वन, ये भी मिल रहा है, और गुरुकुल विद्यालय संचालन योजना 2017 ये भी मिल रहा है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन ए।
अगले प्रश्न पे आते हैं, टांट्या मामा आर्थिक कल्याण योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए नवीन उद्यमों की स्थापना करना, ऑप्शन बी कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराना, या ऑप्शन सी ए व बी दोनों, या ऑप्शन डी छात्रवृत्ति उपलब्ध कराना। तो टांट्या मामा आर्थिक कल्याण योजना की अगर बात करें तो ये प्रारंभ हुई थी 6 सितंबर 2022 को, और इसके अंतर्गत ये कहा गया कि जो 18 से 35 साल के एसटी समुदाय के लोग हैं उनको क्या दिया जाएगा, शिक्षित लोग हैं उनको अनुदान दिया जाएगा, ऋण दिया जाएगा। कितना ऋण दिया जाएगा? दस हजार से एक लाख रुपए। अब किसके लिए दिया जाएगा? यह तो वो अपना स्वरोजगार स्थापित करना चाहते हैं, स्वरोजगार हेतु, कौशल हेतु और उपकरण हेतु। जो अपना उद्यम स्थापित करते हैं उनके संबंध में जो उपकरण खरीदना होगा उसके लिए क्या दिया जाएगा, सहयोग दी जाएगी। और ये सहयोग कितना होगा, दस हजार से एक लाख रुपए तक। अब इसमें और चीज़ क्या ध्यान रखना है कि पात्रता क्या हो जाना चाहिए कि एसटी समुदाय का सदस्य होना चाहिए, शिक्षित होना चाहिए, इसको जाति प्रमाण पत्र इसके पास होना चाहिए, प्रमाण पत्र, और मध्य प्रदेश का क्या होना चाहिए, निवासी होना चाहिए, निवासी। ये इनके कुछ पात्रताएँ निर्धारित की गई थी। तो अब इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी ए और बी दोनों सही है। अगर देखिए इसमें लिखा है कम ब्याज दर पर क्या करना है, ऋण उपलब्ध कराना है। तो देखिए नॉर्मली अगर मार्केट प्राइस के ऋण की बात करें तो 9 से 11 परसेंट पे मिलती हैं, 9 से 11 परसेंट पे। लेकिन अगर इस योजना के तहत लेंगे ना तो 7 परसेंट पर ब्याज पे ऋण मिलेगा और 5 साल तक मिल सकता है, 5 साल तक के लिए। तो ये कुछ खास बात होती है किससे संबंधित, टांट्या मामा आर्थिक कल्याण योजना के संबंध में। अगला है जन कल्याण व सुराज अभियान की शुरुआत हुई। हमारे ऑप्शन है 17 सितंबर 2021, ऑप्शन बी 22 सितंबर 2021, ऑप्शन सी 15 अप्रैल 2021 या ऑप्शन डी 22 मई 2021। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए 17 सितंबर 2021। अब 17 सितंबर 2021 में जन कल्याण एवं सुराज अभियान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया। इसमें क्या वर्णन मिलता है, इस योजना के तहत जो महिला हैं, जो गरीब हैं, जो किसान हैं और जो एस सी एस टी समुदाय के लोग हैं और जो वंचित वर्ग है, उनके लिए जितनी भी योजनाएँ चलाई जा रही हैं, जितनी भी योजनाएँ संचालित की जा रही हैं, सभी योजनाएँ संचालित जो की जा रही हैं, उनका क्या करवाना, लाभ प्रदान करवाना इनका प्रमुख उद्देश्य था। ऐसे ही एक योजना और चलाई जा रही है, जैसे अभी भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री जन मन योजना चलाई जा रही है, जिसका मुख्य उद्देश्य ये है कि जो वंचित वर्ग है, जो पिछड़े वर्ग है, उनके संबंध में जितनी भी योजनाएँ संचालित हो रही हैं उनका क्या कर सके, लोगों को लाभ मिल सके।
अगला है, अशासकीय संस्थान अनुदान योजना प्रारंभ हुई। हमारे ऑप्शन है एक जनवरी उन्नीस सौ पचासी, ऑप्शन बी एक जनवरी उन्नीस सौ अठासी, ऑप्शन सी एक जनवरी उन्नीस सौ सतासी या ऑप्शन डी एक जनवरी उन्नीस सौ अठासी। तो इसका सही जवाब होगा एक जनवरी उन्नीस सौ पचासी। अब देखिए, अशासकीय संस्थान अनुदान योजना कैसी यो, कैसी योजना है जिसमें कोई भी प्राइवेट संस्था है, कोई भी प्राइवेट संस्था है जो मुख्य रूप से किसके लिए काम कर रही है, एसटी वर्ग के कल्याण के लिए स्थापित की गई है। तो ऐसी जितनी भी संस्थाएँ होंगी, ये योजना प्रारंभ की गई थी एक, एक जनवरी उन्नीस सौ पचासी को। और इसमें यह कहा गया कि जितनी भी ऐसी संस्थाएँ हैं जो जनजातियों के कल्याण के लिए, जो जनजातीय शिक्षा के कल्याण के लिए कार्य कर रही हैं, उनको क्या कर दिया जाएगा, अनुदान दिया जाएगा। अनुदान, अनुदान कौन देगा? राज्य सरकार, राज्य सरकार। और आपको पता है कि मध्य प्रदेश ऐसा राज्य है जहां पर एक क्या होता है, जनजाति मंत्री, एक सौ चौंसठ एक के तहत एक जनजाति मंत्री रखने का प्रावधान है। तो इसमें यह कहा गया कि जितने भी प्राइवेट संस्था होंगी जो एसटी वर्ग के उत्थान के लिए काम करेंगे, उनके लिए क्या किया जाएगा, अनुदान प्रदान की जाएगी, सब्सिडी प्रदान की जाएगी। और इसी को आगे चल के मूर्त रूप प्रदान किया गया किसके माध्यम से, राइट टू एजुकेशन के माध्यम से। राइट टू एजुकेशन के माध्यम से आपको पता है कि आज जितनी भी प्राइवेट संस्थाएं होती हैं, जितने भी प्राइवेट स्कूल या स्कूल होंगी, उसमें 25% सीट किसके लिए आरक्षित होती है, जो वंचित वर्ग है उनके लिए आरक्षित होती है। और ये 25% जो सीट होती है इन पे उनकी फीस नहीं लगती है, बल्कि जो भी फीस होती है वो किसके माध्यम से प्रदान की जाती है, राज्य सरकार द्वारा प्रदान की जाती है। राज्य सरकार उनकी सब्सिडी प्रदान करता है। तो ये राइट टू एजुकेशन इसी का आगे चल के मूर्त रूप प्रदान हुआ था। अगले प्रश्न पे आते हैं, कम साक्षरता वाले क्षेत्रों में जनजाति बालिकाओं की शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या है? अब देखिए, ये पूरी एक योजना ही है, कम साक्षरता वाले क्षेत्रों में जनजातीय बालिकाओं की शिक्षा। अब इसको अभी 2009 में इसका नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया, कम साक्षरता वाले जिले में, साक्षरता वाले जिलों में जनजातीय बालिकाओं के शिक्षा का सुदृढ़ीकरण योजना।
इसका नाम ये रख दिया गया। कम साक्षरता वाले जिलों में जनजाति बालिकाओं की शिक्षा का सुदृढ़ीकरण योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? अब ये योजना जो है उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में प्रारंभ हुई थी। उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में प्रारंभ हुई थी और शिक्षा मंत्रालय के अधीन काम कर रही थी। अब आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो जनजाति महिलाओं को उच्च शिक्षा देना, ऑप्शन बी जनजाति महिलाओं को छात्रवृत्ति प्रोत्साहन देना, ऑप्शन सी पहली से पांचवीं कक्षा तक की बालिकाओं के लिए आवासीय विद्यालय की स्थापना करना, या ऑप्शन डी कक्षा आठवीं से बारहवीं तक की बालिकाओं के लिए आवासीय विद्यालय की स्थापना करना। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पहली से पांचवीं कक्षा तक की बालिकाओं के लिए आवासीय विद्यालय स्थापना करना। और आज जितने भी जनजातीय क्षेत्र हैं, जो नवासी विकास खंड है, उनमें ये योजना मूर्त रूप प्रदान की गई है। आपने कई बार सुना होगा कि जो अभी हाल ही में न्यूज़ में था कि एक जो ऐसा ही छात्रावास था, उसमें न्यूज़ में काफ़ी चर्चा में रहा था कि वहाँ पर छेड़छाड़ का आरोप लगा था। तो ऐसी चीज़ें आपको न्यूज़ में भी सुनने को मिलती है। तो ये किससे संबंध रखती है? ये ये योजना से संबंध रखती है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के शासकीय महाविद्यालय की स्मार्टफोन वितरण योजना किस वर्ग के विद्यार्थियों के लिए बनाई गई है? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, ऑप्शन बी अन्य पिछड़ा वर्ग, ऑप्शन सी सामान्य, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो अगर कोई व्यक्ति 2016 2017 के बाद ग्रेजुएशन कर रहा होगा तो उसको फ़ोन अवश्य मिला होगा। तो कई सारे लोगों को इसके बारे में मालूम भी होगा। अब देखिए, जो योजना है ये उच्च शिक्षा विभाग द्वारा प्रारंभ की गई थी। उच्च शिक्षा विभाग प्रारंभ कब हुई थी? 2017 में। और इस योजना के माध्यम से ये जान, ये कहा गया कि जो प्रारंभ, ये प्रारंभिक ईयर के छात्र हैं, जो प्रारंभिक ईयर के छात्र हैं, फर्स्ट ईयर के जो छात्र हैं, उनको क्या कर दिया जाएगा? स्मार्टफोन दिया जाएगा, ताकि डिजिटल शिक्षा, डिजिटल शिक्षा प्लस तकनीकी शिक्षा सब तक आसान पहुंच सुनिश्चित हो सके। अब इसके माध्यम से होगा क्या कि जो विभिन्न जो सरकारी संस्थाएं हैं, जो कॉलेज हैं, उनमें स्मार्टफोन वितरण कर दिया जाएगा। छोटी-छोटी जो महाविद्यालय हैं गवर्नमेंट की, उनमें भी स्मार्टफोन वितरण कर दिया जाएगा। तो एक शब्द आता है डिजिटल डिवाइड का, अंकी खाई का एक शब्द आता है। उस खाई को क्या किया जा सकता है? समाप्त किया जा सकता है।
तो जो योजनाएँ चल रही हैं, जैसे भारत नेट परियोजना चल रही है, तो उन योजनाओं को क्या कर दिया जा सकता है, डिजिटल भारत मिशन चल रहा है, उनको क्या कर दिया जा सकता है, मूर्त रूप प्रदान किया जा सकता है अगर डिजिटल डिवाइड खत्म हो सकती है। तो उसके लिए एक कदम बढ़ाया गया था, स्मार्टफोन वितरण योजना 2017 में प्रारंभ हुई थी, उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत आई थी और इसमें सभी व्यक्तियों को प्रदान किया जा रहा था, सभी छात्रों को प्रदान किया जा रहा था। तो चाहे वो अनुसूचित जाति एवं जनजाति से संबंधित हो, अन्य पिछड़ा वर्ग से संबंधित हो या फिर सामान्य वर्ग से संबंधित हो। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगले प्रश्न पे आते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, देवी अहिल्या सम्मान किस वर्ष में प्रारंभ किया गया? अब देखिए इसमें समय नहीं व्यर्थ करेंगे, इसको बारे में आपको पता है। इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानवे संतानवे। अगले प्रश्न पे है, तेजस्विनी ग्रामीण महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम में वित्तीय सहयोग प्रदान करने वाला संगठन कौन सा है? हमारे ऑप्शन है I M F, I F C, I F A D या आई I am ए। तो I am F या I F C या I F A D या आई I M A. जल्दी से इसको बताइए इसका क्या होगा। अब तेजस्विनी ग्रामीण अगर सशक्तिकरण योजना कार्यक्रम के बारे में बात करें तो ये 2006 में प्रारंभ की गई थी, जून 2006 में ये प्रारंभ हुई थी। इसका उद्देश्य क्या था कि जो, जो महिलाएँ हैं उनमें क्या करना, स्वरोजगार के अवसर प्रदान करना, स्वरोजगार के अवसर प्रदान करना। अब ये किसके सहयोग से प्रारंभ की गई, तो आपने सुना होगा जो इंटरनेशनल खाद्य संगठन है वो कहाँ पर है, रोम पे। कहाँ है, रोम, इटली, रोम में है। और वहीं पर एक फंड स्थापित किया गया था जिसको बोलते हैं I F A D, international fund for agriculture development, international fund for agriculture development. तो इस फंड के तहत क्या दिया जाता है, सहयोग दिया गया इस योजना को, किसको, तेजस्विनी योजना को, जिससे क्या हो सके, जो ग्राम क्षेत्र में रहने वाली महिलाएँ हैं उनमें स्वरोजगार की भावना को विकसित किया जा सके। ऐसे ही आगे चल के आपने कई सारी योजनाओं का नाम सुना होगा, जैसे जीवन अमृत योजना है, है ना, आपने अभी कोरोना के टाइम पे नाम सुना होगा जीवन अमृत योजना के बारे में। तो ऐसे ही कई सारी योजनाएँ मध्य प्रदेश सरकार द्वारा महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए चलाई जा रही हैं, जिसमें वैश्विक संगठनों का सहयोग रहा है। आईएमएफ के बारे में आपको पता है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जो कहाँ है इसका मुख्यालय, वॉशिंगटन डीसी। आईएफसी के बारे में भी आपको पता है, ये भी उसी का भाग है।
और आईएफएडी के बारे में बता ही दिया। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लागू अन्नपूर्णा सूरज धारा कार्यक्रम किनके कल्याण के लिए है? हमारे ऑप्शन है भूमिहीन लोगों के लिए, ऑप्शन बी कृषकों के लिए, ऑप्शन सी अनुसूचित जनजाति एवं अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के कृषकों के लिए, या ऑप्शन डी उपयुक्त में से किसी के लिए नहीं। तो इसका सही जवाब होगा अनुसूचित जनजाति एवं अनुसूचित जाति के कृषकों के लिए। इस योजना के माध्यम से हुआ क्या कि बीजों की अदला बदली, बीजों की अदला बदली की जा सकती थी और उन्नत बीज, उन्नत बीज प्राप्त करके कृषि उत्पादकता को बढ़ा करके कृषकों की आय वृद्धि करना इस योजना का प्रमुख उद्देश्य रहा था। तो अन्नपूर्णा सूरज धारा योजना मुख्य रूप से आदिम जाति कल्याण विभाग के द्वारा प्रारंभ की गई थी और इसका उद्देश्य क्या था कि बीजों की अदला बदली के माध्यम से अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लोगों में क्या कर दिया जाए, उनका सशक्तिकरण कर दिया जाए। अगला प्रश्न है, शंखनाद योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए कुपोषण की कमी, ऑप्शन बी शिक्षा को प्रोत्साहन, ऑप्शन सी आवास सुरक्षा या ऑप्शन डी छात्रवृत्ति प्रोत्साहन। तो देखिए, शंखनाद योजना उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में प्रारंभ की गई और ये शिक्षा विभाग के अंतर्गत आने वाली स्कूल शिक्षा, स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत आने वाली योजना है। ठीक, अब ये इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था कि शिक्षा को क्या करना है, प्रोत्साहन करना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, शिक्षा को प्रोत्साहन करने के लिए। और इस शिक्षा को प्रोत्साहन करने के लिए क्या कर दिया, आवासीय विद्यालय का निर्माण करने को प्रोत्साहित किया गया, जो विकास खंड स्तर पर स्थापित होंगे। अगला है, पंचधारा योजना के अंतर्गत निम्न योजनाएँ शामिल हैं। हमारे ऑप्शन है कल्प वृक्ष, ऑप्शन बी सामाजिक पेंशन, ऑप्शन सी आयुष्मती या ऑप्शन डी ये सभी। देखिए, पंचधारा योजना के बारे में अगर बात करें तो 1990 में प्रारंभ की गई और मुख्य रूप से किस पे आधारित थी, ग्रामीण पंचायत के सशक्तिकरण से। सशक्तिकरण मतलब जो ग्रामीण क्षेत्र है उसके विकास के लिए योजना प्रारंभ की गई। इसमें पांच चीजें शामिल थी, एक कल्प वृक्ष हो गई, एक सामाजिक पेंशन हो गई, एक आयुष्मती हो गई <coughs> और दो योजनाएं और इसके अंतर्गत शामिल की गई, जिसके माध्यम से क्या किया गया, जो ग्रामीण क्षेत्र है वहां पर सशक्तिकरण को बढ़ावा दिया गया। जैसे सामाजिक पेंशन के माध्यम से पेंशन सुविधा प्रदान की गई, आयुष्मती योजना के माध्यम से स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान की जाएंगी, स्वास्थ्य, और कल्प वृक्ष योजना से स्वरोजगार, स्वरोजगार। इसी प्रकार इसके और भाग हैं, जैसे ग्राम्या, ग्राम्या के माध्यम से ऋण सुविधा प्रदान की जाएगी, ऋण सुविधा प्रदान की जाएगी।
अगले प्रश्न पे आते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, एकलव्य शिक्षा विकास योजना प्रारंभ की गई। हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए 1 सितंबर 2010, ऑप्शन बी 1 नवंबर 2010, ऑप्शन सी 15 नवंबर 2010 या ऑप्शन डी 1 दिसंबर 2010। तो इसका सही जवाब होगा 15 नवंबर 2010। देखिए, एकलव्य शिक्षा जो विकास योजना है वो तेंदू पत्र, तेंदू पत्ता संग्राहक जो होते हैं उनके बच्चों के कल्याण के लिए प्रारंभ की गई, बच्चों के शिक्षा के कल्याण के लिए प्रारंभ की गई, बच्चों के शिक्षा के कल्याण के लिए प्रारंभ की गई। अब इसके माध्यम से हुआ क्या कि नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं या फिर गैर तकनीकी स्नातक या तकनीकी स्नातक में क्या किया गया, छात्रवृत्ति प्रदान की गई, मतलब प्रोत्साहन राशि प्रदान की गई, प्रोत्साहन राशि, ताकि क्या हो सके, व्यक्ति क्या हो सके, कुशल हो सके और कुशलता के साथ मानव संसाधन बन सके, मानव संसाधन। इसी हेतु प्रारंभ की गई क्या, एकलव्य शिक्षा विकास योजना। तो 15 नवंबर 2010 को स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा प्रारंभ की गई, जिसके माध्यम से अब इसमें कुछ अनुदान राशि प्रदान की जाती है, जैसे नौवीं दसवीं के व्यक्तियों के लिए बारह हज़ार, ग्यारहवीं बारहवीं के लिए पंद्रह हज़ार, गैर तकनीकी स्नातक के लिए बीस हज़ार और तकनीकी स्नातक के लिए पचास हज़ार रुपये प्रदान की जाती है, पचास हज़ार रुपये प्रदान किया जाता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, मध्य प्रदेश की जनजातियों में डॉट डॉट यह सामान्य स्वास्थ्य समस्या है। हमारे ऑप्शन है, option A asthma, option B sickle cell anaemia, option C malaria या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा option B sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia एक प्रकार से अनुवांशिक प्रकार का रोग होता है जो कम धूप या कुपोषण के कारण, कुपोषण के कारण जनजातियों में देखने को मिलता है। और ये जो समस्या है ये मुख्य रूप से आपको सहरिया जनजाति में देखने को मिलेगी। इसी को देर करने के लिए हमारे यहाँ 15 जुलाई 2022 को sickle cell anaemia, sickle cell एनीमिया निदान कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। निदान कार्यक्रम, निदान कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। तो ये बात हो गई किसकी, सिकल सेल एनीमिया के बारे में। और अभी देखिए जो 2023-24 का बजट था, 2023-24 का बजट था, इसके तहत ये कहा गया कि हम क्या करेंगे, 2047 तक पूरे भारत को इससे मुक्त कर देंगे। किससे? सिकल सेल एनीमिया से मुक्त कर देंगे भारत को 2047 तक। तो ये प्रश्न यूपी पीसीएस पूछ भी चुका है, जो पिछली बार यूपी पीसीएस का प्री हुआ था उसमें यह प्रश्न पूछा गया था कि सिकल सेल एनीमिया को खत्म करने का लक्ष्य कितने वर्षों में निर्धारित किया गया है, तो वो है 2047। और इसी के संदर्भ में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 15 जुलाई 2022 को एक योजना प्रारंभ की जाती है, की जाती है सिकल सेल एनीमिया निदान कार्यक्रम। अब इसके तहत और भी योजनाएं प्रारंभ होती हैं इसके साथ में, तो आप लोग ध्यान दे लीजिएगा उस चीज़ को। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या कितनी है? हमारे ऑप्शन है एक सौ पचपन दशमलव सात आठ लाख, ऑप्शन बी एक सौ तिरपन दशमलव एक छः लाख, या ऑप्शन सी एक सौ अड़तालीस दशमलव एक आठ लाख, या ऑप्शन डी एक सौ सैंतासी दशमलव सात आठ लाख। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एक सौ तिरपन दशमलव एक छः लाख, जो पूरे मध्य प्रदेश के कितने परसेंटेज क्षेत्र पर है? इक्कीस दशमलव जीरो नौ परसेंटेज क्षेत्र पर है। अगले प्रश्न पे आते हैं, एकलव्य शिक्षा विकास योजना के अंतर्गत कक्षा नौवीं व दसवीं के छात्रों को कितनी वार्षिक सहायता दी जाती है? जैसा कि अभी आपको मैंने इसके बारे में बताया कि ये कब प्रारंभ हुई थी, 15 नवंबर 2010। तो मैंने कई कई सारे क्राइटेरिया में आपको बताया था कि किस क्राइटेरिया में कितनी राशि प्रदान की जाती है, और आपको बताना है नौवीं दसवीं के छात्रों को कितनी राशि प्रदान की जाएगी। हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए दस हज़ार, ऑप्शन बी बारह हज़ार, ऑप्शन सी पंद्रह हज़ार या ऑप्शन डी बीस हज़ार। तो इसका सही जवाब होगा हमारा ऑप्शन बी बारह हज़ार। पंद्रह हज़ार किसको प्रदान की जाती है? जो इलेवेंथ हुआ ट्वेल्थ के होते हैं। और बीस हज़ार प्रदान की जाती है किसको? गैर तकनीक स्नातक को। जैसे कोई बी ए बी एस सी कर ले तो गैर तकनीकी स्नातक कहलाएगा, तो उसको प्रदान कर दी जाएगी। और अगर कोई तकनीकी क्षेत्र में स्नातक को प्राप्त करता है, जैसे बी कर ले, ये बी कर ले मतलब इंजीनियरिंग की सर्विस कर ले, इंजीनियरिंग, या फिर डॉक्टर बन जाए, तो उसको क्या प्रदान किया जाएगा? पचास हज़ार रुपये प्रतिवर्ष प्रदान किया जाएगा। अगला प्रश्न है, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय।
कक्षाएं शामिल हैं? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए आठ से बारह कक्षा, ऑप्शन बी जीरो से पाँचवीं कक्षा तक, ऑप्शन सी छठवीं से बारहवीं कक्षा तक या ऑप्शन डी दसवीं से बारहवीं कक्षा तक। तो देखिए मैंने क्या बताया था जब इसके बारे में बताया कि ये नवोदय के आधारित है, नवोदय विद्यालय जैसी होती हैं उसी पर आधारित होती है। और नवोदय विद्यालय में कहाँ से कहाँ तक पढ़ाई होती है? सिक्स से ट्वेल्व तक। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option C. एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय कब प्रारंभ हुई? उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे। वर्तमान में 63 आवासीय विद्यालय कार्यरत है। अगले प्रश्न पे आते हैं। मुख्यमंत्री अनुसूचित जनजाति विशेष परियोजना वित्त पोषण योजना की शुरुआत कब हुई? हमारे ऑप्शन है 6 सितंबर 2021, ऑप्शन बी 6 सितंबर 2022, ऑप्शन सी 15 सितंबर 2020 या ऑप्शन डी 17 अगस्त 2020। तो इसका सही जवाब हो जाएगा 6 सितंबर 2022। ये जो योजना है जनजाति कार्य विभाग के अंतर्गत प्रारंभ की गई, जनजाति कार्य विभाग के अंतर्गत प्रारंभ की गई, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या था कि जनजातियों में स्वरोजगार या नवीन उद्यम स्थापित करने हेतु, नवीन उद्यम स्थापित करने हेतु मौद्रिक सहायता उपलब्ध कराना, वित्तीय सुविधा उपलब्ध कराना। ये कब प्रारंभ हुई? 6 सितंबर 2022। अब देखिए 6 सितंबर 2022 को कई सारी योजनाएं प्रारंभ की गई, जैसे टांट्या मामा आर्थिक कल्याण योजना या मुख्यमंत्री अनुसूचित जनजाति वित्त पोषण योजना या बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना या फिर डॉक्टर अंबेडकर स्वरोजगार योजना हो, सारी कितनी कब प्रारंभ की गई थी? 6 सितंबर 2022 को। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है, विदेशी अध्ययन छात्रवृत्ति योजना कब प्रारंभ की गई? हमारे ऑप्शन है option A 2001, option B 2002, option C 2003 या ऑप्शन डी 2004। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 2003। ये उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत आने वाली योजना है। उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत कोई भी अनुसूचित जनजाति का व्यक्ति यदि विदेश में अध्ययन करना चाहता है तो उसको सहायता कौन प्रदान करेगा? आपकी सरकार सहायता प्रदान करेगी।
राज्य सरकार के साथ केंद्र सरकार क्या करेगी? सहायता प्रदान करेगी और साल में लगभग 50 बच्चों को विदेश में भेजे जाने की अनुमति होती है। 50 बच्चे कहाँ पर विदेश में पढ़ने जा सकते हैं, जिनकी सहायता कौन करेगा? सरकार के माध्यम से की जाएगी। अगला प्रश्न है, जनजातीय क्षेत्रों में व्यावसायिक प्रशिक्षण के अंतर्गत कितने पाठ्यक्रम चल रहे हैं? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी बीस, ऑप्शन डी पंद्रह। तो ये जानने वाली चीज़ है, इसको बस ध्यान रखिएगा कि पांच जो प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, जो मुख्य रूप से किस पे है? कौशल उन्नयन के लिए। अब कौशल उन्नयन के लिए ये जो पांच क्षेत्र हैं, पांच पाठ्यक्रम हैं, उनमें मशीनीकरण, कंप्यूटरीकरण, प्रबंधन जैसे क्षेत्रों को कवर करने का प्रयास किया जा रहा है। और इन्हीं को आगे चल के मूर्त रूप देने के लिए आपके लिए, इनके लिए जो भोपाल है वहां पर क्या स्थापित किया गया है? स्किल पार्क, जिसमें प्रति प्रतिवर्ष दस हजार लोगों को क्या दिया जाएगा? प्रशिक्षण दिया जाएगा, ताकि वो आगे चल के स्वरोजगार और स्वयं का उद्यम स्थापित कर सके और जो कंपनियां हैं उनके अनुरूप कार्यों को कर सके। अगला प्रश्न है, शंकर शाह एवं रघुनाथ शाह के अंतर्गत पुरस्कार राशि है। हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए दो लाख रुपए, ऑप्शन बी तीन लाख रुपए, ऑप्शन सी चार लाख रुपए या ऑप्शन डी पांच लाख रुपए। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी तीन लाख रुपए। देखिए, शंकर शाह रघुनाथ शाह जो पुरस्कार है ये 2008 में प्रारंभ किया गया और किसके लिए था? जो जनजातीय कला होती है, जनजातीय कला के उन्नयन के लिए था। तो विभिन्न कलाकारों को इसके माध्यम से तीन लाख की राशि प्रदान की जाती है, साथ ही क्या प्रदान किया जाता है? प्रशस्ति पत्र प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न है, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना मध्य प्रदेश में कब प्रारंभ हुई? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए 2012-13, ऑप्शन बी 2013-14 या ऑप्शन सी 2014-15 या ऑप्शन डी 2015-16। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए 2012-13। अब देखिए, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत होता क्या है? तो कोई व्यक्ति अगर कोई छात्र प्रतिस्पर्धा परीक्षा की तैयारी कर रहा है जो एस सी एस टी समुदाय से संबंध रखता है और वो परीक्षा निकाल लेता है, जैसे यूपीएससी या MPPSC. आपको पता है यूपीएससी के भी तीन चरण होते हैं, MPPSC के भी तीन चरण होते हैं। यदि प्री क्वालिफाई करता है तो क्या स्थिति होगी, मेंस क्वालिफाई करता है तो क्या स्थिति होगी, और इंटरव्यू तक पहुंचता है, इंटरव्यू क्वालिफाई करता है तो क्या स्थिति होगी। तो अगर यूपीएससी का कोई प्री क्वालिफाई करता है तो उसको चालीस हजार रुपए की सहायता, मेंस क्वालिफाई करता है तो उसको पचास हज़ार, सॉरी, साठ हज़ार रुपये के प्रोत्साहन, और अगर इंटरव्यू क्वालिफाई करता है तो उसको पचास हज़ार रुपये का प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाती है। अब MPPSC के लिए क्या कहा गया कि जो इतनी राशि यूपीएससी के लिए प्रदान की जाएगी उसका 50% MPPSC के क्वालिफाई करने वाले व्यक्तियों को भी प्रदान की जाएगी। तो बीस हज़ार रुपये प्री के लिए, मेंस के लिए तीस हज़ार रुपये और इंटरव्यू में पास करने पे पच्चीस हज़ार रुपये क्या किया जाएगा, प्रदान किया जाएगा। तो सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना का संबंध किससे है? तो सिविल सेवा की जो परीक्षा होती है उनके जो छात्र होंगे एस सी एस टी समुदाय से संबंध रखेंगे उनके लिए प्रोत्साहन राशि से रखती है संबंध। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश की विशेष पिछड़ी जनजाति हेतु कितने प्राधिकरण एवं अभिकरण कार्यरत हैं, क्रमशः बताइए। तो प्राधिकरण बताना है, अभिकरण बताना है। तो हमारे ऑप्शन है सात नौ नौ सात ग्यारह तीन या तीन ग्यारह। तो इसका सही जवाब होगा आपका तीन ग्यारह। अब देखिए प्राधिकरण एक बड़ी अवधारणा है। एक प्राधिकरण के अंतर्गत कई सारे अभिकरण आ सकते हैं। अब प्राधिकरण विशेष पिछड़ी जनजाति के बारे में पूछ रहा है, अगर थोड़ा सा आप अगर कॉमन सेंस लगाएँगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमारे यहाँ तीन ही विशेष पिछड़ी जनजाति है। एक है बैगा, एक है सहरिया और एक है भारिया। तो इन्हीं पे आधारित अभिकरण बने कि नहीं, आपके प्राधिकरण बनेंगे कि नहीं? तो तीन प्राधिकरण बन जाएँगे। अब आप ऑप्शन देखिए कि तीन किससे मैच कर रहा है, ऑप्शन डी से, तो आप ग्यारह के साथ चले जाएँगे। तीन ग्यारह इसका हो जाएगा आंसर। और मध्य प्रदेश में ग्यारह अभिकरण कार्यरत हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजाति उपयोजना की अवधारणा लागू की गई? ये प्रश्न 2019 में प्री परीक्षा में पूछा जा चुका है। 2019 की प्री परीक्षा में पूछा जा चुका है, आपको बताना है इसका आंसर। हमारे ऑप्शन है option A Haryana, option B Punjab, option C Madhya Pradesh, option D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि अगर कोई प्रश्न ऐसा आता है जिसमें राज्यों राज्यों के नाम आते हैं और आपको उस चीज़ के बारे में थोड़ा सा अंदाज़ा नहीं लग रहा है, नहीं समझ में आ रहा है कि क्या होना चाहिए, और अगर मध्य प्रदेश ऑप्शन में है तो उसके साथ चले जाइएगा, क्योंकि मतलब 75% मतलब 75 या 80% तक ये चांस होता है कि मध्य प्रदेश जो उत्तर होगा वो सही होगा। जैसे एक पेंगोलिन के संबंध में आया था, पेंगोलिन के टैगिंग के लिए कहाँ पर प्रयास किए गए हैं, तो उसका आंसर मध्य प्रदेश था। ऐसे ही कई सारे प्रश्न आपको देखने को मिल जाएँगे जहाँ पर अगर मध्य प्रदेश ऑप्शन होता है तो उसका आंसर हो जाता है। हालाँकि अगर चीज़ें आपको मालूम हो तो आप उसको समझदारी से लगाइएगा, तथ्यपूर्वक लगाइएगा, और अगर नहीं पता चलता है, आपको गेस करना होता है, तब की बात बता रहा हूँ कि अगर ऐसी चीज़ें आती हैं तो लगा देना है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी, पांचवी पंचवर्षीय योजना में इसको प्रारंभ किया गया था और इसके तहत कितनी योजनाओं को एकीकृत किया गया था? 31 योजनाओं को इसके तहत शामिल किया गया था। अब ये उपयोजना होती क्या है? जनजातीय उपयोजना, इसमें ऐसा प्रावधान किया गया कि प्रत्येक विभाग होते हैं जो उन पे ये निर्धारित कर दिया गया कि वो अपने जो वार्षिक खर्च होता है उसका 20% किसके कल्याण के लिए खर्च करेंगे? जनजातियों के कल्याण के लिए खर्च करेंगे। और अगर अभी बात की जाए 2022-23 के जो सर्वेक्षण था मध्य प्रदेश में, उसमें जनजातियों के लिए सबसे ज़्यादा जो ग्रामीण विकास मंत्रालय है, ग्रामीण विकास मंत्रालय, उसने सबसे ज़्यादा व्यय किया है, लगभग 16% अपनी जितनी भी इसका बजट प्रावधान था, बजटीय प्रावधान था ग्रामीण विकास मंत्रालय का, उस बजटीय प्रावधान का 16% अनुसूचित जनजाति के कल्याण के लिए उसने खर्चा किया है। तो यही योजना किससे संबंधित है? जनजातियों के कल्याण के लिए। अगले प्रश्न पे आते हैं, निःशुल्क साइकिल प्रदाय योजना कब प्रारंभ हुई? हमारे ऑप्शन है, option A 2005, option B 2006, option C 2007 या ऑप्शन डी 2008। आपको बता दूँ कि योजना स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्रारंभ की गई थी, स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 2007। अब इसमें होता क्या है कि अगर कोई छात्रा, छात्रा, छात्र नहीं, छात्रा आठवीं पास कर लेता है, आठवीं पास कर लेती है, तो उसके उपरांत उसको साइकिल प्रदान की जाएगी। और वो किस वर्ग से संबंधित होनी चाहिए? एसटी या एससी समुदाय से संबंध रखनी चाहिए। आगे आते हैं, मध्य प्रदेश के किस जिले में वन धन योजना का शुभारंभ किया गया? हमारे ऑप्शन है, option A Barwani, option B Indore, option C Jabalpur या ऑप्शन डी बालाघाट। वन धन योजना देखा जाए तो 2019 में प्रारंभ हुई थी और ये कहाँ से प्रारंभ हुई थी? बड़वानी से, बड़वानी से। और ये प्रारंभ करने का इसका उद्देश्य क्या था कि जो स्वरोजगार के अवसर हैं, स्वरोजगार के अवसर हैं, वो महिलाओं में बढ़ाना, महिलाओं में बढ़ाना। मुख्य रूप से जो बिनाई का उद्योग होता है, बुनाई का, उसको बढ़ावा देने के लिए प्रारंभ की गई थी। और जो बड़वानी है यहाँ पर 500 सेंटर स्थापित किए गए थे।
2019 में प्रारंभ हुई, बड़वानी से प्रारंभ हुई और महिलाओं के सशक्तिकरण संबंधित ही 500 सेंटर इसके माध्यम से स्थापित किए गए। अगला प्रश्न है, कन्या साक्षरता योजना प्रारंभ हुई। हमारे ऑप्शन है, option A 2004, option B 2006, option C 2008 या ऑप्शन डी 2010। तो आपको इस सवाल का क्या करना है, जवाब देना है किस पे, कमेंट पे। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए, अब इसका मैं जवाब आपको बताऊंगा नहीं। अगला है, गुरुकुल विद्यालय संचालन योजना का प्रमुख उद्देश्य है। हमारे ऑप्शन है, अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा उपलब्ध कराना, ऑप्शन बी आवासीय छात्रावास उपलब्ध कराना, ऑप्शन सी छात्रवृत्ति उपलब्ध कराना या ऑप्शन डी शिक्षिका बनने हैं तो प्रोत्साहन प्रदान करना। तो देखिए इसका सही जवाब होगा, इसका मैंने चर्चा कर भी चुकी है कि 2017 में इसको प्रारंभ किया गया था और इसका उद्देश्य था कि एसटी समुदाय के लिए जो विद्यालय जो विद्यालय कार्यरत हैं उनमें अंग्रेजी शिक्षा को प्रोत्साहन देना, अंग्रेजी शिक्षा को प्रोत्साहन देना। अब प्रोत्साहन कैसे प्रदान कर सकते हैं? एक जो उनका पाठ्यक्रम है वो अंग्रेजी का बढ़ा दिया जाए और ऐसे पाठ्यक्रम में निर्धारित कर दिया जिसमें सामान्य चीज़ें, जो सामान्य उपयोग की चीज़ें, दैनिक जीवन में उपयोग वाली चीज़ें हैं, उनको अंग्रेजी भाषा में सीखा जाए। तो अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा उपलब्ध कराना इस योजना का प्रमुख उद्देश्य ठहराया गया था। अगला है, ट्राइसेम योजना कब प्रारंभ की गई? हमारे ऑप्शन है, option A 1989, option B 1979, option C 1976 या ऑप्शन डी 1987। तो देखिए ट्राइसेम योजना जो है प्रारंभ की गई थी 15 अगस्त 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी को। इस योजना का उद्देश्य क्या था कि 18 से 35 वर्ष के जो एस सी एस टी समुदाय के व्यक्ति हैं उनमें क्या करना, स्वरोजगार के अवसर, स्वरोजगार के अवसर को बढ़ाना। अब ये स्वरोजगार के अवसर कैसे बढ़ सकते हैं कि उनमें उद्यमशीलता को बढ़ावा देना, उद्यमशीलता को बढ़ावा देना। अब उद्यमशीलता कैसे आएगी? अगर उन व्यक्ति को कौशल उन्नयन कर दिया जाए, कौशल उन्नयन कर दिया जाए। तो एस सी एस टी समुदाय के कौशल उन्नयन से संबंधित योजना थी कौन सी? ट्राइसेम योजना। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रतिभा योजना का संबंध किससे है? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए स्वास्थ्य से, ऑप्शन बी आवास से, ऑप्शन सी उच्च शिक्षा से या ऑप्शन डी कृषि से। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी उच्च शिक्षा से। तो ये जो प्रतिभा योजना है मुख्य रूप से किस लिए चलाई गई कि उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन दिया जा सके, मुख्य रूप से किसको? बालिकाओं को।
बालिकाओं को उच्च शिक्षा हेतु प्रोत्साहन दिया जा सके। हमारा आज का आखिरी प्रश्न है, सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण करने पर कितनी राशि दी जाती है? हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए चालीस हज़ार, ऑप्शन बी तीस हज़ार, ऑप्शन सी बीस हज़ार या ऑप्शन डी पच्चीस हज़ार। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बीस हज़ार। मैंने आपको बता दिया था कि यूपीएससी में पास होने पे जितनी राशि प्रदान की जाती है उसका आधा प्रदान की जाती है। और आपको पता है कि सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के तहत जो यूपीएससी है उसमें प्री परीक्षा उत्तीर्ण करने पे चालीस हज़ार प्रदान की जाती है। तो मध्य प्रदेश परीक्षा उत्तीर्ण करने पे कितनी प्रदान की जाएगी? बीस हज़ार। तो दोस्तों ये आज हमारी सामान्य सी चर्चा रही योजनाओं को लेके। कल हम एक और चर्चा योजनाओं पे करेंगे और अपनी इस योजनाओं वाले चैप्टर को ख़त्म करेंगे। फिर अपनी आगे की चर्चा जो मध्य प्रदेश के जनजातियों के संबंधित व्यक्तित्व हैं उन पे करेंगे। साथ ही जनजातियों के संबंध में जो संस्थाएं स्थापित हैं, जो संग्रहालय स्थापित किए गए हैं और जो भी निकाय काम कर रहे हैं, जो भी पत्रिकाएँ हैं, पत्र पत्रिकाएँ, पुस्तक प्रकाशित की गई हैं जनजातियों के संबंध में, उन पर प्रश्न कौन से बन सकते हैं, उन समस्त बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास पे। नमस्कार।